तो क्या हाल चाल भाई लोग, कैसे हो आप लोग? और आज इस वीडियो के अंदर हम सब बातें करने वाले हैं वीवो के U20 के बारे में, जो कि अभी recently में इंडिया के अंदर लॉन्च किया गया है। लेकिन भाई आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ इस फोन के साथ मिलने वाले कुछ ऐसे काफी कमाल के फीचर्स के बारे में, जो कि इस फोन को लगभग दस हजार के प्राइस पॉइंट पे सबसे कमाल का फोन बनाता है। तो स्टार्ट करते हैं फिर बिना कोई बकवास की जल्दी से इस वीडियो को। मैं हूँ ऋषभ और आप लोग देख रहे हो ऋषभ टेक। ओके तो भाई Vivo U20 के बारे में आगे बातें करने से पहले देखो, मुझे पता है वैसे तो इस फोन को ग्यारह हज़ार रुपये के अंदर वीवो वालों ने इंडिया के अंदर लॉन्च किया है, लेकिन अगर आप लोग इस फोन को लेते टाइम प्रीपेड पेमेंट करते हो, मतलब कि अगर आप लोग इस फोन को कैश ऑन डिलीवरी की जगह ऑनलाइन पेमेंट करके मंगाते हो, तो ये फोन आप लोगों को दस हज़ार रुपये का देखने को मिल जाएगा। और भाई साहब इस प्राइस पॉइंट पे ये फोन कितना कमाल का है इसके बारे में भी आगे बातें करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आप लोग Vivo U20 लेना चाहते हो या फिर कोई और फोन लेना है या फिर कोई दूसरा गैजेट लेना है, तो प्लीज एक बार आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स को जरूर चेक कर लेना, वहां पे मैंने काफी सारे फोन्स के बेस्ट बाय लिंक्स दिए हुए हैं। खैर अब जो भी है और बिना कोई और बकवास किए सबसे पहले बातें कर लेते हैं इस फोन के साथ आने वाले सबसे पहले कूल फीचर के बारे में। और यहाँ पे मैं बातें करना चाहता हूँ इस फोन के बैटरी के डिपार्टमेंट के बारे में। और इनकेस अगर आपको नहीं पता तो आपको बता देना चाहता हूँ Vivo U10 की तरह इस बार आप लोगों को Vivo U20 के साथ भी भाई साहब पांच हजार मिली एम्पायर की बैटरी का सपोर्ट देखने को मिलता है। और हाँ भाई, जब इतनी बड़ी बैटरी आपके फोन में लगी होती है ना, तो मेरे ख्याल से एक से डेढ़ दिन तक तो आपको इस फोन को चार्ज करने के लिए भी सोचने नहीं पड़ता। मतलब यार पांच हजार मिली एम्पायर की बैटरी सच बता रहा हूँ काफी ज्यादा होती है। इवन इस प्राइस पॉइंट पे जो सबसे बेस्ट फोन है, यहाँ पे वैसे मैं नोट 8 की बात कर रहा हूँ, वहां पे भी आप लोगों को सिर्फ चार हजार एम एच की बैटरी देखने को मिलती है। और ऊपर से दोस्त Vivo U20 के साथ आप लोगों को USB type C और साथ ही साथ अट्ठारह वॉट की फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट देखने को मिलता है। और अच्छी बात यह है कि ये चार्जर आपको बॉक्स के साथ देखने को मिल जाता है। तो हाँ भाई देखो, इस बात में तो कोई डाउट नहीं है कि बैटरी के मामले में Vivo U20 काफी कमाल का होने वाला है। खैर आगे बढ़ते हैं और अब बातें कर लेते हैं इस फोन के साथ मिलने वाले अगले काफी कमाल के फीचर के बारे में। और भाई यहाँ पे मैं बातें करना चाहता हूँ इस फोन के परफॉर्मेंस के बारे में। और अगेन अगर आप लोगों को इस फोन के बारे में नहीं मालूम है तो आपको बता देना चाहता हूँ इस फोन के साथ आपको देखने को मिलता है Qualcomm Snapdragon 675, जो कि कितना ज्यादा पावरफुल चिपसेट है ये बात आप लोगों को ये गीकबेंच स्कोर्स बता देंगे। और वैसे भी भाई साहब इस प्राइस पॉइंट पे मिलने वाले Redmi Note 8 या फिर Realme 5S के साथ मिलने वाले Qualcomm Snapdragon 665 से भी ये चिपसेट लगभग 25% ज्यादा पावरफुल है। सो हाँ भाई, फिलहाल के लिए तो कम से कम ये बात मैं आप लोगों को लिखित में दे सकता हूँ कि Vivo U20 performance के मामले में अपने प्राइस पॉइंट पे सबसे टॉप का फोन है। एनीवेज दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अब बातें कर लेते हैं Vivo U20 के साथ मिलने वाले अगले काफी कमाल के फीचर के बारे में। और यहाँ पे मैं बातें करना चाहता हूँ इस फोन के डिस्प्ले के बारे में। इनकेस अगर आपको अगेन नहीं पता, आपको बता देना चाहता हूँ इस फोन के साथ आप लोगों को एक 6.5 इंचेस की फुल एचडी रेजोल्यूशन वाली एलसीडी स्क्रीन देखने को मिल जाती है। अब देखो भाई, मुझे पता है कि अब आप ये बोलोगे कि भाई इसमें कौन सी बड़ी बात है, और सच बताऊं तो ऐसे काफी कम फोन है जहां पे आप लोगों को दस हजार रुपए से कम के प्राइस पॉइंट पे एक फुल एचडी रेजोल्यूशन वाली स्क्रीन देखने को मिलती है। एग्जाम्पल के लिए आप लोग Realme 5 और 5S की ही बातें कर लो, जहां पे फोन काफी कमाल की है, इस बात में कोई शक नहीं है, लेकिन वहां पे आप लोगों को सिर्फ एक एचडी रेजोल्यूशन वाली स्क्रीन देखने को मिलती है। तो हाँ भाई, कॉम्पिटिशन को ध्यान में रखते हुए ये काफी अच्छी बात है कि Vivo U20 के साथ आप लोगों को एक 6.5 इंच।
इंचेस की काफ़ी बड़ी एक फुल एच डी रेजोल्यूशन वाली स्क्रीन देखने को मिल जाती है। खैर दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अब बातें कर लेते हैं Vivo U20 के साथ आने वाले एक और काफ़ी कमाल के फीचर के बारे में। और यहाँ पे मैं बातें करना चाहता हूँ इस फोन के साथ मिलने वाली एक काफ़ी फास्ट स्टोरेज के बारे में। और अगर आपको नहीं पता तो आपको बता देना चाहता हूँ इस फोन के साथ आप लोगों को UFS 2.1 वाली स्टोरेज का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और अगेन वही बात बोलूंगा कि कंपटीशन की तरफ अगर आप लोग नजर डालोगे तो मुझे नहीं लगता कि दस हज़ार के प्राइस पॉइंट पे, सच बता रहा हूँ, मुझे तो नहीं लगता कि कोई दूसरा फोन भी होगा जहां पे आप लोगों को इतनी फास्ट स्टोरेज का सपोर्ट देखने को मिलता है। फिर भी अगर आपकी नजर में कोई फोन है तो यार आप लोग कमेंट करके हमें बता सकते हो। बाकी यार UFS 2.1 वाली स्टोरेज होने की वजह से इस फोन के साथ आपको काफी ज्यादा फायदे देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि यहाँ पे ऐप ओपनिंग टाइम जो है वो काफी कम हो जाएंगे इस फोन के साथ, गेम लोडिंग टाइम काफी कम हो जाएंगे इस फोन के साथ, और हाँ भाई ओवरऑल फोन काफी कमाल का हो जाएगा। अब देखो भाई मेरे ख्याल से यही कुछ टॉप यूनिक फीचर्स थे इस फोन के, जो कि ऑफकोर्स भाई इस फोन को अपने प्राइस पॉइंट पे one of the best phone बनाते हैं। बाकी देखो छोटी मोटी तो काफी कमाल की और भी चीजें हैं इस फोन के साथ, जैसे कि यहाँ पे आप लोगों को डुअल फोर जी प्लस एक डेडिकेटेड माइक्रो एसडी कार्ड का सपोर्ट देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। ऊपर से इस फोन की ग्लॉसी फिनिश के बारे में तो यहाँ पे मैंने बातें भी नहीं की, लेकिन भाई फिर वापस से वही बात आ जाएगी कि ये सारी चीजें तो आपको इस प्राइस पॉइंट पे मिलने वाले बाकी फोन्स में भी आपको देखने को मिल जाती है। लेकिन फिर भी जितनी यूनिक चीजें थी इस फोन के साथ मैंने इस वीडियो के अंदर आपको बता दिया। तो हाँ भाई देखो ये तो थे कुछ काफी कमाल के फीचर्स Vivo U20 के। अब अगर आप में से किसी को ये फोन लेना है तो भाई साहब लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगी। अगर आप लोग इस फोन में इंटरेस्टेड है तो आप लोग ऑफकोर्स वहां से जाके ले सकते हैं। बाकी यार इस वीडियो के लिए तो इतना ही था। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वाली वीडियो पसंद आई होगी, और अगर ऐसा है तो मेरे भाई एक लाइक छपकाओ इस वीडियो पे, चैनल को कर देना सब्सक्राइब उस लाल वाले बटन को दबा के, घंटे को दबाना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि उसके बगैर यूट्यूब वाले आज की डेट में मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक नहीं भेजेंगे। तो मेक श्योर आपका नोटिफिकेशन बेल ऑन होना चाहिए। और चलो फिर मैं मिलता हूं आप लोगों से किसी और वीडियो में, तब तक के लिए।